सो डियर, हम लोग जो है Profesional Practice Law and ethics जो है डिस्कस कर रहे थे। तो डियर, आप अभी तक MRS Study के साथ नहीं जुड़े हैं तो ज्वाइन हो जाइए और अपनी क्लासेस को जो है प्रॉपर तरीके से करते रहिए, क्योंकि क्लासेस करिएगा तभी जो है आपको समझ में आएगा कि Profesional Practice Law and ethics में एक्चुअली आपको पढ़ना क्या है और कैसे उस पर बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे तो आप जो है एग्जाम्स में बनाइएगा। उन सभी पॉइंट्स के ऊपर जो है आपके साथ मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए बात करते हैं। तो यहाँ पे जो है, अ, मॉड्यूल थ्री आज हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियोस में ही मैंने बता दिया था कि अगला जो वीडियोस होगा उसमें मॉड्यूल थ्री हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे जो है मॉड्यूल थ्री में आपका बोला गया है आर्बिट्रेशन, कंसिलेशन एंड एडीआर यानी अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशंस। ये जो है, अ, चैप्टर का नाम है मॉड्यूल थ्री में। तो सबसे पहले बात करते हैं एडीआर यानी अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशन। तो एडीआर जो है ये एक तरीके का मेथड है for resolving disputes outside of the official judicial mechanism. And official judicial mechanism के बाहर जो भी लड़ाई झगड़े होते हैं उसको सुलझाने के लिए यानी समाप्त करने के लिए, ख़त्म करने के लिए जो है अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशंस, अ, का मदद लिया जाता है और उसकी मदद से वो ख़त्म किया जाता है। जो एडीआर होता है ये तीन, अ, चार तरीके से हो, चार तरीके का होता है: negotiation, mediation, collaborative law and arbitration. तो इसमें सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आर्बिट्रेशंस के बारे में। तो आर्बिट्रेशन जो है एक तरीके का प्रोसेस है in which a dispute is submitted to an impartial यानी third party outsider who makes the decision who is usually binding on both the parties. यानी इसमें क्या होता है कि दो पार्टीज, मान लो कि एक, अ, राम है और एक जो है श्याम है। मान लो कि ये, अ, फर्स्ट पर्सन है और ये सेकंड पर्सन है, है ना। फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन के बीच में आपका जो है लड़ाई हो रहा है। अब इन दोनों के बीच में लड़ाई हो रहा है तो एक तीसरा व्यक्ति को जो है बुलाया जाता है, थर्ड पर्सन को, और ये जो थर्ड पर्सन होता है ये दोनों को कहता है कि भाई तुम लोग आपस में लड़ाई मत करो, समझौता कर लो, है ना। या इन दोनों का जो भी डिमांड होगा उसको जो है ये समझेगा और बोलेगा कि हाँ भाई तुम इसको ये दे दो, तुम इसको ये दे दो, दोनों का बात जो है बराबर आ जाएगा, है ना। यानी एक तरीके से मान कर चलो कि घर के, अ, घर के दो सदस्य जो है लड़ रहे हैं और घर के जो बड़े सदस्य हैं, है ना, जो मुखिया हैं घर के, वो जो है बोल देंगे कि बाबू तुम लोग क्यों लड़ रहे हो और तुम लोग दोनों खुश रहो, दोनों इतना इतना रुपया ले लो। तो इस तरीके की चीज़ें जो है ये किया जाता है। तो ये जो आर्बिट्रेशन प्रोसेस जिसको कहा जाता है, लेकिन जो थर्ड पर्सन होता है उसको जो है आर्बिट्रर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आर्बिट्रेटर कहा जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो टाइप्स की बात किया जाए आर्बिट्रेशन की, तो आर्बिट्रेशन जो है कई तरीके के होते हैं, जिसमें सबसे पहला आता है domestic arbitration. The arbitration which happens in India and both the parties to dispute also belong to India and the dispute is decided concerning the substantive law of India. यानी इंडिया का जो लॉ है, नियम है, उसकी आ, मदद लेकर जो है इस झगड़ा को ख़त्म किया जाता है और वो इंडिया के अंदर ही आ, जो है लड़ाई जो है चल रही है दो पार्टीज के बीच में, तो वो डोमेस्टिक, मतलब डोमेस्टिक का मतलब होता है घरेलू, है ना। अगर मान लो कि एक घर के अंदर ही हो रहा है, जैसे इंडिया को अगर एक घर मान लेंगे तो अगर इंडिया के अंदर ही हो रहा है तो उसको डोमेस्टिक कहेंगे। मान लो कि इंडिया और पाकिस्तान का लड़ाई हो रहा है, उसमें कोई समझौता करने आया गया, तो वो जो आर्बिट्रेशन कहलाएगा वो आर्बिट्रेशन जो है हमारा डोमेस्टिक नहीं होगा। डोमेस्टिक इंडिया में अगर घटना हो रहा है और इंडिया के अंदर ही कहीं लोग उसको सुलटा रहे हैं, उसको समाप्त कर रहे हैं, तभी उसको जो है डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन जो है कहेंगे। दूसरा आर्बिट्रेशन है इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन, जिसमें आउटसाइड यानी within the territory of India और outside India it has any element which has foreign origin is termed as international arbitration. वही इंडिया के बाहर है तो भाई इंटरनेशनल हो जाएगा। स्कोप की बात किया जाए आर्बिट्रेशन का, तो स्कोप होता है arbitration shall apply where the place arbitration in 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 India shall not affect any other law for the time of being force. कोई भी लॉ को जो है ये अफेक्ट नहीं करता है। In any agreement in force between India and other any other countries, this part shall apply to all the arbitration to all proceeding relative there. जो भी रिलेटेड है उससे रिलेटेड उसके बीच में ही जो है फोर्स अप्लाई होता है, किसी तीसरे को जो है इसमें घुसने नहीं दिया जाता है।
ओके, तो ये चीज़ जो है आर्बिट्रेशन है। अब बात किया जाए difference between law of 1940 and law of 1996, इन दोनों लॉ में, अ, क्या, अ, डिफरेंसेस है उसके बारे में बात करेंगे। तो law 1940, this act was based upon the English arbitration, English arbitration के बेसिस पे किया गया था। एक्ट फॉर 1934 में जो है इसको लाया गया था, which prevailed in the British, जो कि ब्रिटेन में जिस तरीके से लॉ नियम अप्लाई किए जाते थे उस तरीके से ही जो है यूज किया जाता है। Law of 1996, the Arbitration Act of 1940 has been replaced by the Arbitration Act of 1996. This act based upon the UNCITRAL यानी United Nations Commissions on International Trade Law के बेसिस पे जो है ये बेस्ड था, जो कि 1996 में जो नियम लाए गए थे वो बस ये जो 1940 था उसको बस रिप्लेस करके इसको जो है यूज किया गया। बात करते हैं यूनिसिट्रल, अ, मॉडल लॉ के बारे में। तो UNCITRAL has been recognised as the core legal, ये एक लीगल प्रोसेस, अ, या नियम कह सकते हैं जो कि United Nation systems in the field of international trade law for modernisations and harmonisation of rules on international business. International business पे लगने वाले जो भी रूल्स हैं उसको जो है ये जो यूनिसिट्रल, अ, जो मॉडल लॉ है ये उसको बैलेंस करके रखता है। इस तरीके का एक ऑर्गेनाइजिंग बॉडी कह सकते हैं, अ, जो कि है। जो यूनिसिट्रल है ये इंक्लूड करता है आपका convention model law and rules, दूसरा legal and legislative guides and recommendations, तीसरा case, case, uh, laws and enactment of uniform commercial. ये जो लॉ है ये technical assistance in law reform project और दूसरा कि regional and national seminars on uniform common law, इन सभी में जो है ये हमारा इंक्लूडेड होता है। आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट की बात किया जाए तो ये सेक्शन 7 के अंतर्गत जो है डिफाइन किया जाता है आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट को। जो आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट है इसका मतलब होता है कि वैसा agreement by the parties, parties के द्वारा जो कि सबमिट किया जाता है आर्बिट्रेशन ऑल और content disputes which have arisen और which may arise between them in respect of the defined legal relationship whether contractual और नॉट, है ना। क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जो है उसको सॉल्व करने की कोशिश किया जाता है। अगर नॉर्मली अगर नहीं सॉल्व हो पाता है डिस्प्यूट तो उसमें जो है कॉन्ट्रैक्ट बॉन्ड पेपर जो है बना लिया जाता है।
जैसे आपस में जब लड़ाई वगैरह होता है तो आप देखते होंगे कि समझौता कर लेते हैं, तो वही चीज़ यहाँ पे जो है आपका है। लेकिन समझौता करेंगे तो कैसे करेंगे? तुम कुछ कुछ मुझे दो, मैं तुम्हें कुछ दूंगा, तुम कुछ जो है बर्दाश्त करो, हम कुछ बर्दाश्त करेंगे, है ना। दोनों के बीच में एक प्रॉपर समझौता होता है, तो वो आपका जो है आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट कहलाता है। ये सेक्शन सात में जो है दिया गया है या उसके अंतर्गत आपका लिया जाता है। Essential features of an arbitration agreement, क्या क्या इसेंशियल फीचर्स हैं? तो पहला है एन आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट, जो आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट है may be in the form of, वो कुछ फॉर्म में होगा, as a arbitration clause in contract और इन सेपरेट एग्रीमेंट हो सकता है। दूसरा arbitration agreement shall be in written, written भी हो सकता है। An arbitration agreement is in written if it is not contained in any exchange of letters, telex, telegrams and other means of communication which provides a such a record of such agreement। माने एग्रीमेंट का कोई अगर रिकॉर्ड नहीं है या नहीं एक्सचेंज करना चाहता है तो उस कंडीशन में रिटर्न फॉर्म में भी जो है आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट को लिया जा सकता है। Arbitration must have all essential elements of valid agreements, जितने भी वैलिड एग्रीमेंट्स हैं उन सभी को जो है इसमें शामिल किया जाता है। आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट की बात किया जाए तो दो तरीके का होता है, arbitration clause and submission agreement. Arbitration clause में future disputes, short and broad provides clause in the main contract, और जो सबमिशन एग्रीमेंट है इसमें dispute which have been already arisen, वैसा डिस्प्यूट को रखा जाता है जो कि ऑलरेडी हो चुका है। दूसरा कि detailed and specific settling out the exact dispute, मान लीजिए कि कोई अगर डिस्प्यूट हुआ तो उसको किस तरीके से सेटल किया गया उसका डिटेल जो है उस चीज़ में मेंशन रहता है। आफ्टर डिस्प्यूट अराइजन, डिस्प्यूट खत्म होने के बाद क्या चीज़ें होती है या डिस्प्यूट स्टार्ट हो गया तो क्या होगा, इस तरीके की चीज़ें जो है आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट में, आर्बिट्रेशन क्लॉज और सबमिशन एग्रीमेंट में रखा जाता है इन दो पॉइंट्स को। बात करते हैं आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल, तो an arbitral tribunal is the panel, एक तरीके का पैनल होता है जिसमें एक या एक से ज़्यादा एडजस्टिकेटर्स होते हैं, which is convened and sit to resolve a dispute by वे ऑफ आर्बिट्रेशन है ना, आर्बिट्रेशन की मदद से जो अभी लड़ाई झगड़ा था उसको सॉल्व किया गया बैठाकर, और उसमें जो भी सॉल्व किए तो हो सकता है कि एक आदमी सॉल्व किया हो या एक से ज़्यादा आदमी बैठ के जो है सॉल्व किया हो। तो अगर एक या एक से ज़्यादा आदमी बैठकर किसी लड़ाई झगड़े, दो लोगों के बीच में लड़ाई झगड़े को सॉल्व किया है तो उसको जो है आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल जो है कहा जाता है, या उस टर्म को आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल कहा जाता है। क्वालिफिकेशंस ऑफ आर्बिट्रेटर्स की क्वालिफिकेशन जो कि 1996 में जो है बोला गया था कि आपको जो है जो भी आर्बिट्रेटर्स हैं उसके पास प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। अगर उसके पास कुछ नॉलेज ही नहीं रहेगा तो क्या वो सही फैसला सुनाएगा? नहीं सुनाएगा। तो जो भी आर्बिट्रेटर्स है उसके पास अच्छा खासा नॉलेज जो है होना चाहिए, तभी जो है वो डिस्प्यूट को समझेगा और उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेगा। तो impartial and well versed, no interest in subject matter, मतलब मान लो कि एक पर्सन वन था और पर्सन टू था, अब इन दोनों के बीच में लड़ाई झगड़ा है और जो तीसरा पार्टी जो आर्बिट्रेटर है ये कहता है कि हम जो है दो, दो के पक्ष में जो है फैसला सुनाएंगे, ए भाड़ में जाए, तो वैसा नहीं होगा। दोनों को मद्देनजर रखते हुए जो है आर्बिट्रेटर को जो है फैसला सुनाना पड़ेगा। Possesses sound knowledge in science and technology should not by claim of parties, है ना। मान लीजिए कि अब किसी एक के पक्ष में आप जो, जो है रिजल्ट का घोषणा कीजिएगा तो ऑब्वियसली दूसरा पक्ष वाला कहेगा कि नहीं ये तो ना इंसाफी है, तो वैसा नहीं होना चाहिए। Should not be based, वो शुड बेस्ड नहीं होना चाहिए। ओके, तो इस तरीके से जो है आपको यहाँ पे समझनी है, और अगर कोई डाउट्स आता है तो आप हमें ज़रूर बताइए और चैट बॉक्स में। और यहाँ तक वीडियोस कैसी लगी कमेंट करके, मतलब चैट बॉक्स में आप हमें बताइएगा, और अपने दोस्तों को जो है रिकमेंड कीजिए कि आपकी जो क्लासेस है professional practice law and ethics, ये जो है आपके क्लासेस जो है चल रही हैं, और नोट्स जो है आपको हमारे इंजीनियर प्लस ऐप पे आपको मिल जाएंगे। बाकी कोई डाउट्स आता है तो चैट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you.